200-300 km जाने की कोई जरूरत नी मेरा बाई इधर ही आपको फुल सबंदर का टेस्ट मिलेगा एक डम पापलेट फुल दमाल फ्रेस का जुए ना के खाते से साथ आत्मी की जाना जावेगा एलेंच मार के बोल सकता है इसी कौलेटी दिखा दे इतना प्रेसने जगर दिखा दे क लेकिन हम श्रिप फोला दे सीपामदाबादी वाले जो सारी आइटम लाइव रखते आप देख सकते हो फुल फ्रेस बेजा देख सकते हो इसके अंदर आप इसकी खाली कौलेटी देख सकते हो अगर कोई मर्द है तो होटल वाला इसा बता कर दिखा दे मेरे को इसकी कौले लेकिन अपना सूरत है मेरे दोस इतना फ्रेस जैसे अप्वी समंदर से आयला एक तम लचाल लच खाली इसका कौलेटी देखो इसकी थिकनेस देखो कोई होटल वाला दिखा नी सकता है चैलेंच मार के बोल सकता है इसकी कौलेटी दिखा दे इतना प्रेसने दगर दिखा अपने समंदर के काजु यह दिखाता देखो इतना फ्रेस काजु है न खे साथ आजमी की आतमी की जाना जाए कि ludzie मृतना प्रोटीनेस की अधर देखो ależमंदर के काजु फ्रॉंस जिंगा एक नंबार कोई केमिकल नी कोई मसाला नी कोई तेल नी एकतम फुल फ्रेस एक बार विजित बारों खली सीपा हम दवादी तबाप हो रहें मेरा बाई इधर इस एपको फुल सबंदर का टेस्ट मिलेगा एकड़ ऑप्लेक, हो दमा विंग दो माल जैसे आप बोलोगे ना लसन वाला फ्राय, जैसे आप बोलोगे मसाली फ्राय, अचारी का फ्लेवर, हर फ्लेवर प्लेवर प्लेट पिलेगा, प्लेट ग्रेवी खाने का है, आपको प्लेट लसन खाने का है, खाली फ्राय खाने का है, चेकने के साथ खाने का, सारी आइटम इ अब जो बनाने जा रहे है पापलेट का मसाला पापलेट के मसाले में लोग क्या गड़ते हैं यह हमारा दादा ने मंगाया यह चाची का प्यार यह खाला का प्यार यह कोई कुछ नहीं होता है मेरे तोर एक तम साधा सेमपल खेती बाड़ी से आया हुआ अधरा क्लस्टन यह दालो थोड़ा सा एक तम साधा सेमपल एक तम कोई जाधा वो निया साधर अड़ बिचिक रेट चिली यह थोड़ा सा पठाणी मसाला है जो हमारा बनाया हुआ बस इस तम सफ ज़िए रे डिखावार ने की लोग क्या गरते आधा प्तर आधा किलो मसाला अमुल का चिश इरे यह सब में परी थोड़ी मजा रेता है ओरीजनल चिशल्क और उससंच चाहन बंता है यह सब दिखावाए जिखावाए परिकावार सशाध्यफीुड आने जानेका वहति जड़ी पुटी है अब हम लोग इसमें दालेगे सब मुता हुआ और ठोड़ा सा नमाख, थोड़ा सा गरम मसाला और ऐसे लेके ऐसे पलट देगे, रेडी, कोई बटर चीज नी, एक तम साधा सेंपल सुथ, खाने में जो सांदर, जबर जद, जिन्दा बार, आओ पीओ, एस करो मेरे दोस्त, नहीं रहा, थोड़ा सा ग्रेवी मारा, तो पापलेट फ्राई ह हो जाएगा, बड़ा सा रसा मारा, तो पापलेट ग्रेवी हो जाएगा, टेस्ट वही रहेगा, लेकिन फ्लेवर अलग-अलग हो जाएगा, आप अवाद सुनिए, क्रंची एक दम, पापलेट इसी को बोला जाता है, इसी को खाने में, चकने में, हुल इंटेटेमेंट के स साथ इसको मज़ा आता है, आप एक बड़ सीफा अमदाबादी तवा प्राई में, फुल मज़े के साथ,